क्या सात लाख एकड़ जो वक्फ की जमीनें हैं वो बीजेपी हथियाना चाहती है? ये हम नहीं कह रहे। दरअसल Nitish Kumar की पार्टी के एक नेता हैं गुलाम गौस, वो एनडीए का अहम हिस्सा होने के बावजूद इस तरीके से बयान दे रहे हैं। पार्टी के प्रमुख चेहरा है ललन सिंह जेडीयू के, वो सरकार के पक्ष में खड़े दिख रहे हैं। वक्फ बोर्ड संशोधन बिल जो है उसको लेकर वो पक्ष में है, लेकिन गुलाम गौस ने एकदम ऐसा बयान दिया है जिससे Nitish Kumar की मुश्किलें बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं। इसके अलावा आरक्षण के मुद्दे पर बिहार में दो नेताओं के बीच में दो फाड़ है। ये दो पार्टी के भी प्रमुख नेता हैं, एक है जीतन राम मांझी और दूसरे हैं चिराग पासवान। चिराग पासवान का अलग स्टैंड है, जीतन राम मांझी का अलग स्टैंड है। अब सवाल ये अहम है कि इन सभी पार्टियों के सहयोग से ही एनडीए की मजबूत सरकार दिल्ली में है, तो क्या इनके अलग-अलग स्टैंड होने की वजह से बीजेपी को खतरा हो सकता है? क्या सरकार की सेहत पर असर हो सकता है? वक्फ संशोधन बिल ऐसा मुद्दा है जिसको लेकर अलग-अलग पार्टियों में अलग-अलग राय है, लेकिन Nitish Kumar कोई ऐसे वैसे चेहरा नहीं है। मौजूदा वक्त में आप लेकर चले, चंद्रबाबू नायडू हो या फिर Nitish Kumar हो, वो एनडीए की अहम कड़ी है। आप ये कह सकते हैं कि उनकी वजह से स्मूथ सरकार चल रही है। अब अपने पार्टी के भीतर जो स्थिति है उससे कैसे निपटने वाले हैं Nitish Kumar, ये सवाल सबसे ज्यादा अहम है और इसी सवाल का जवाब इस वक्त इस वीडियो के जरिए हम आपको बता भी रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि गुलाम गौस ने जैसे ही ये बयान दिया कि बीजेपी मुस्लिम विरोधी पार्टी है, सात लाख एकड़ जो वक्फ की जमीनें हैं वो बीजेपी हथियाना चाहती है, ये Nitish Kumar की पार्टी के जो अहम चेहरा है गुलाम गौस, उनका बयान है। अब इसके बाद ललन सिंह ने जो बयान दिया वो पार्टी लाइन के एक अनुसार दिया। उन्होंने कहा कि वक्फ बोर्ड बिल का हम संशोधन बिल का समर्थन करते हैं। अब अपनी ही पार्टी में जो दो फाड़ की स्थिति है उसको Nitish Kumar कैसे संभालेंगे, ये सवाल अहम है। और आपने बीते कुछ सालों का, कई दशकों का राजनीति करने का Nitish Kumar का तरीका देखा होगा तो कभी भी मुस्लिम विरोधी बयान वो देते नहीं है, तो यहाँ पे वो कैसे आगे बढ़ेंगे ये सवाल अहम है। कहा यह जा रहा है कि हो सकता है Nitish Kumar एक ऐसी बैठक बुलाएं जिसके जरिए अपनी पार्टी को एकजुट रखने की कोशिश करेंगे और वक्फ संशोधन बिल 2024 को लेकर जो भी भ्रांतियां हैं उनकी पार्टी के कुछ चुनिंदा नेताओं के बीच में उसे दूर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन क्या Nitish Kumar के इस पहल से ये वाकई होने जा रहा है या ये बयानबाजी का सिलसिला जो निकला है वो शायद थमे नहीं? चुनौती बहुत बड़ी है। ये सिर्फ जेडीयू की स्थिति नहीं है बल्कि अन्य ऐसी कई पार्टियां हैं और खासकर अगर मैं विपक्षी खेमा की बात करूं तो विपक्षी खेमा हर हाल में इस बिल को लेकर नाराजगी ही जाहिर कर रहा है। लेकिन बात यहां हो रही है एनडीए की सबसे अहम कड़ी की कि Nitish Kumar का स्टैंड इस मुद्दे पर क्या होने जा रहा है, क्योंकि जब से वो एनडीए सरकार के अहम हिस्सा है तब से उनके हर मोमेंट पे ध्यान रखा जाता है कि उनका अगला कदम क्या होगा, कहीं ऐसा वो स्टेप तो नहीं लेने वाले हैं जिससे सरकार की सेहत के ऊपर खतरा हो, सरकार गिरने की स्थिति हो या वो आ, समर्थन वापस कर ले, इस तरीके की बातें होते रहती है। लेकिन फिलहाल ये चुनौती बहुत बड़ी चुनौती है, Nitish Kumar इससे कैसे निपटते हैं ये आने वाले वक्त में क्लियर होगा। अब एक और मुद्दा जो बिहार में छाया हुआ है उस पर भी मैं बात करती हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने आरक्षण के मसले को लेकर कुछ ऐसी गाइडलाइंस थी जिसके बाद केंद्र सरकार ने हालांकि अभी इस पे स्टैंड क्लियर नहीं किया है, लेकिन जो अलग अलग पार्टियां हैं जो आरक्षण के मुद्दे पर हमेशा मुखर रहती है उनका स्टैंड अलग होने जा रहा है। अब इसमें चिराग पासवान कुछ और बातें कह रहे हैं, जीतन राम मांझी कुछ और बातें कह रहे हैं और ये दोनों ही नेता किसके अहम हिस्सा है? एनडीए के अहम हिस्सा। तो क्या ये दिल्ली के हस्तक्षेप से सबके सुर एक जैसे होंगे या इस तरीके से ही अलग अलग मुद्दों पर अलग अलग बयानबाजी होगी? क्योंकि हमने अमूमन देखा है कि चिराग पासवान भले ही एनडीए का अहम हिस्सा हो, लेकिन जातीय समीकरण के लिहाज से या दलित राजनीति के लिहाज से वो अमूमन आरक्षण के मुद्दे पर संभल कर बयानबाजी करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि उनका कोर वोटर जो है वो दलित है या एससी एसटी आप कह सकते हैं, खासकर एससी एसटी तो बिहार में बहुत कम है, उनकी संख्या बहुत कम है। तो एससी से रिलेटेड जो भी बातें होंगी उसमें चिराग पासवान का हस्तक्षेप करना बनता भी है। अब आने वाले वक्त में कैसे इसमें हस्तक्षेप करके इन तमाम नेताओं में एकजुटता दिखाने की कोशिश होती है, ये एनडीए के और खासकर बीजेपी के सामने भी बहुत बड़ी चुनौती है। और आरक्षण ऐसा मुद्दा है जिससे बिहार कई बार जल चुका है और वहां पे कोई भी नेता इससे बचने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अगर एक बार आरक्षण को लेकर कोई भी भ्रम फैला तो संभाले वहां पे चीजें संभलने वाली नहीं है।